नेपाल युद्ध के दौरान पश्चिमी नेपाल में जो कुछ हो रहा था, उसकी कहानी मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, जिसमें कि अंग्रेज़ आक्टरलोनी की साजिशें जारी थी और पूर्वी नेपाल में मेजर लेटर था, जो पांचवीं सेना का प्रधान सेनापति था। उसने सिक्किम के राजा को नेपाल के विरुद्ध अपनी ओर कर लिया और उसकी मदद से नेपाल के मोरांग प्रांत पर कब्जा कर लिया। गवर्नर-जनरल को इस समय पता लगा कि नेपाल की सरहद का सबसे अधिक नाजुक हिस्सा कुमायूं और गढ़वाल की ओर का है। कुमायूं का प्रांत उस समय नेपाल के अधीन था और चौतरा बादशाह नामक एक व्यक्ति वहां का सूबेदार था। गवर्नर-जनरल ने कर्नल गार्डनर को चौतरा बादशाह के साथ साजिश करने के लिए नियुक्त किया। इस गार्डनर ने सन सत्रह सौ अट्ठानवे में होलकर के यहाँ नौकरी की थी और विश्वासघात के अपराध में होलकर के यहाँ से निकाला जा चुका था। गार्डनर ने इस्लाम की विधि के अनुसार एक मुसलमान स्त्री के साथ निकाह कर रखा था। साजिशें करने में वह आक्टरलोनी के समान निपुण था। गार्डनर की मदद के लिए एक और अंग्रेज डॉक्टर रदरफोर्ड को नियुक्त किया गया, जो गढ़वाल और कुमायूं में कंपनी का व्यापारिक एजेंट और मुरादाबाद में सिविल सर्जन रह चुका था। लिखा है कि डॉक्टर रदरफोर्ड ने सारे कुमायूं और गढ़वाल में अनेक पंडितों, देसी सिपाहियों और अन्य लोगों को तनख्वाहें दे देकर उनसे जासूसों का काम लिया। इतिहास लेखकों की राय है कि नेपाल युद्ध के अंत में अंग्रेज़ों की सफलता का सबसे अधिक श्रेय आक्टरलोनी और डॉक्टर रदरफोर्ड, इन दो को ही मिलना चाहिए। गार्डनर और रदरफोर्ड दोनों को पूरी सफलता मिली। कुमायूं और गढ़वाल के मातहत शासक और वहां की अधिकांश प्रजा भी नेपाल दरबार के विरुद्ध अंग्रेज़ों से मिल गई और अंत में अप्रैल सन 1815 में थोड़ी सी सेना कर्नल निकोलस के अधीन भेजकर बिना अधिक रक्तपात के हेस्टिंग्स ने कुमायूं और गढ़वाल दोनों पर कब्जा कर लिया। इसमें कोई शक नहीं कि जो ढाई करोड़ रुपए अवध के नवाब ने अंग्रेज़ों को दिए थे, इन ढाई करोड़ रुपयों ने इन साजिशों में हेस्टिंग्स को खूब मदद दी। इस तरह नेपाल साम्राज्य के दो सबसे अधिक उर्वर प्रांत केवल रिश्वतों के बल पर उस साम्राज्य से तोड़ लिए गए। नेपाल दरबार के लिए यह एक ज़बरदस्त धक्का था। मैं पहले की वीडियो में बता चुका हूँ कि नेपालियों को 600 मील की लंबी सरहद की रक्षा करनी पड़ रही थी। उनकी कुल सेना अंग्रेज़ों की सेना से आधी से भी कहीं कम थी। इस पर भी जितनी बार और जहां-जहां अंग्रेज़ों तथा नेपालियों में खुला युद्ध हुआ, वीरता और युद्ध कौशल दोनों में नेपाली अंग्रेज़ों से कहीं बढ़कर साबित हुए और हर संग्राम में अंग्रेज़ों को जिल्लत के साथ हार खाकर पीछे हट जाना पड़ा। किंतु इस समस्त वीरता और युद्ध कौशल के होते हुए भी पाश्चात्य कूटनीति और अवध के धन के प्रताप से चंद महीनों के अंदर पूरब में मोरांग का प्रांत, बीच में कुमायूं और गढ़वाल प्रदेश और पश्चिम में हिंदूर और बिलासपुर की सामंती रियासतें नेपाली साम्राज्य से तोड़ ली गई।
देहरादून और नालागढ़ अंग्रेज़ों ने विजय कर लिए। लेखक प्रिंसेप ने साफ़ स्वीकार किया है कि नेपाल युद्ध में अंग्रेज़ों को मुख्यतः अपनी लंबी थैली यानी रिश्वत के प्रताप से सफलता प्राप्त हुई, किंतु इससे अधिक बढ़ना अंग्रेज़ों के लिए असंभव था। नेपाली भी पाश्चात्य कूटनीति के सामने लाचार हो गए। दोनों पक्ष अब सुलह चाहते थे। जून सन 1815 में युद्ध बंद हो गया। महाराजा नेपाल ने अपने कुल पुरोहित गुरु गजराज मिश्र को अंग्रेज़ पॉलिटिकल एजेंट मेजर ब्रैडशाह के पास सुलह की बातचीत के लिए भेजा। मेजर ब्रैडशाह ने गवर्नर जनरल की आज्ञा अनुसार जो शर्तें पेश की, उन्हें स्वीकार करना किसी भी आत्मसम्मानी नरेश के लिए संभव नहीं था। अगर बहुत थोड़े में उन शर्तों को बताया जाए तो उनमें लिखा था कि जितने इलाके पर अंग्रेज़ों ने इस समय तक कब्जा कर लिया है, वह सब और उसके अलावा नेपाली सरहद के बराबर और बहुत सा इलाका अंग्रेज़ों को दे दिया जाए। काठमांडू में एक अंग्रेज़ रेजिडेंट दल बल सहित रहा करे और बिना अंग्रेज़ों की इजाज़त के नेपाल दरबार न किसी यूरोप निवासी को अपने यहाँ आने दे और न नौकर रखे। महाराजा नेपाल ने गवर्नर जनरल से इन शर्तों पर फिर विचार करने की प्रार्थना की, किंतु व्यर्थ रहा। इस बीच गवर्नर जनरल बराबर चारों ओर की सरहद पर फौजें बढ़ाता रहा। सेनापति अमर सिंह ने मार्च सन 1815 में जब लड़ाई जारी थी, अपने स्वामी महाराजा नेपाल के नाम एक पत्र लिखा, जिससे अमर सिंह की नैतिकता और वीरता दोनों का परिचय मिलता है। इस पत्र में अमर सिंह ने महाराजा नेपाल को सलाह दी कि अंग्रेज़ों पर किसी तरह का विश्वास न किया जाए। नेपाल के सामंतों के साथ साजिशें करके ये लोग सदा नेपाल को निर्बल करने के प्रयत्न करते रहेंगे। काठमांडू में अंग्रेज़ रेजिडेंट को स्थायी तौर पर रहने की इजाज़त देना अत्यंत खतरनाक है। इससे धीरे धीरे नेपाल के ऊपर सब्सिडियरी सेना का लादा जाना और अंत में नेपाल का पराधीन हो जाना अनिवार्य हो जाएगा। भरतपुर के राजाओं और टीपू सुल्तान की मिसालें देकर अमर सिंह ने महाराजा नेपाल को सलाह दी कि नेपाल के अंदर अंग्रेज़ों को रियायतें देकर सुलह करने की अपेक्षा मर्दाना वार लड़ते रहने में देश का अधिक हित है। इसमें संदेह नहीं कि अमर सिंह ने उस समय के अंग्रेज़ों के चरित्र को पूरी तरह समझ लिया था। एक और अंग्रेज़ गवर्नर जनरल की असंभव मांग, दूसरी ओर अमर सिंह जैसों की सलाह, नेपालियों का स्वाभाविक आत्मसम्मान। परिणाम यह हुआ कि सात महीने से ऊपर युद्ध बंद रहने के बाद जनवरी सन 1816 में नए सिरे से अंग्रेज़ों और नेपालियों के बीच युद्ध शुरू हो गया, किंतु दोनों पक्ष थक चुके थे। इस बार मुश्किल से दो महीने युद्ध जारी रह सका। अंत में मार्च सन 1816 में दोनों पक्षों के बीच संधि हो गई, जिसमें नेपाल की स्वाधीनता कायम रही, किंतु नेपालियों की भावी राजनीतिक आकांक्षाओं को एक ओर से चीनी साम्राज्य और तीन ओर से ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य दोनों के बीच परिमित कर दिया गया। नेपाल का कुछ दक्षिणी हिस्सा, जिसकी वार्षिक आमदनी करीब एक करोड़ रुपए की थी, अंग्रेज़ी इलाके में मिला लिया गया और एक अंग्रेज़ रेजिडेंट नेपाल की राजधानी में रहने लगा। लिखा है कि इस संधि के बाद बलभद्र सिंह ने अपने मुट्ठी भर साथियों सहित महाराजा रणजीत सिंह के यहाँ जाकर नौकरी कर ली और रणजीत सिंह तथा अफगानों के एक संग्राम में लड़ते लड़ते अपने प्राण दे दिए। यद्यपि इस युद्ध में नेपाली साम्राज्य का एक अंग उसे तोड़ लिया गया और बहुत दिनों तक अंग्रेज़ रेजिडेंट के कारण नेपाली राजधानी के अंदर कई तरह की साजिशें और दलबंदियों का एक सिलसिला जारी रहा। फिर भी नेपालियों की स्वाभाविक वीरता, नेपाल के अंदर अंग्रेज़ों की अनेक कठिनाइयों और भारत के अनुभव से नेपालियों की शिक्षा ग्रहण करने के कारण अंग्रेज़ रेजिडेंट के पैर नेपाल में न जमने पाए और न सन 1816 से आज तक नेपाली साम्राज्य की स्वाधीनता या क्षेत्रफल में फिर किसी तरह का जाहिरा अंतर पड़ने पाया। करीब सौ साल के बाद सन 1912 में इसी नेपाल युद्ध का सिंह अवलोकन करते हुए एक अंग्रेज़ अफसर कर्नल शेक्सपियर ने नेपालियों की वीरता, उनकी सुजनता और उनकी उदारता की मुक्त कंठ से प्रशंसा की थी और अंत में अमर सिंह थापा की बुद्धिमत्ता का ज़िक्र करते हुए लिखा कि अमर सिंह ने अत्यंत गंभीरता के साथ उस समय नेपाल दरबार पर इस बात के लिए ज़ोर दिया कि जिस तरह भी हो सके अंग्रेज़ों को नेपाल से बाहर रखा जाए और यह कहने का कौन साहस कर सकता है कि अमर सिंह की सलाह बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं थी। इस वीडियो में फ़िलहाल सिर्फ़ इतना ही। इसी के साथ नेपाल युद्ध का यहीं अंत होता है। अगली वीडियो में मिलेंगे एक नए अध्याय के साथ। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।